Hello friends, मैं कामिनी आप सभी का स्वागत करती हूँ kamini official में। तो गुड इवनिंग दोस्तों, आप लोग का बहुत ज़्यादा कमेंट आ रहा था जब मैं वीडियो पोस्ट की तो, तो सभी का रिप्लाई देने से अच्छा मैं सोची कि क्यों ना एक वीडियो ही बना करके आप लोग के क्वेश्चन का आंसर दे दूँ। तो सबसे ज़्यादा जो मुझे क्वेश्चन लगा वो यही था PRAN को लेकर के। जो भी टीचर ज्वाइन किए हैं उन सब के PRAN में बहुत ज़्यादा दिक्कत हो रही है, खास करके शिफ्टिंग वाला ज़्यादा है। क्योंकि जैसे मेरे साथ भी प्रॉब्लम हुआ था कि जब मैं ट्रेनिंग कर रही थी पटना में, वहीं मैं बैंक अकाउंट भी खुलवाई एस बी आई में, और एस बी आई में ही मेरा PRAN जनरेट हो गया, वो कि कैंसिल भी नहीं हुआ दोबारा। तो फिर हम उसे शिफ्टिंग के लिए ऑनलाइन आवेदन कर दिए थे, लेकिन नहीं हुआ अपने आप। और हम उससे पहले तो मैं H R M S form भी फिल करके जमा कर दी थी, क्योंकि मेरा PRAN नंबर आ गया था। अभी भी वही है, जब शिफ्टिंग हो भी गया तो भी, क्योंकि कल ही मेरा PRAN शिफ्टिंग हुआ है और मैं उसे जिला में जा कर के करवाई हूँ आवेदन पत्र पे एच एम अपने एच एम का और बी ओ सर का, साथ में डी पी ओ सर का साइन मोहर के साथ मैं उसे जमा की, फिर जा कर के वो शिफ्टिंग हुआ है। तो देखिए, अगर आप लोग ऑनलाइन करके छोड़ दिए हैं कि अपने आप हो जाएगा तो नहीं होगा। एक बार आप जा करके ज़रूर उस पता कर लीजिए, क्योंकि जब तक आपका PRAN सही से नहीं शिक्षा विभाग में आएगा तब तक आपकी salary नहीं आएगी। तो बहुत सारे दोस्त लोग बोल रहे थे कि आपकी salary आ गई, तो मेरी salary अभी नहीं आई है, क्योंकि कल ही मैं आवेदन पत्र दे करके आई हूँ। तो आज आज मेरा PRAN शिफ्टिंग हुआ है, तो अब देखिए कब तक आती है। बाकी कुछ हमारे फ्रेंड ये भी बोल रहे थे कि H R M S form भरने के कितने दिन बाद salary आती है। तो देखिए, बहुत का आ चुका है, जिनका PRAN सही था और वो फॉर्म भरे तो बहुत दोस्तों का देख रहे हैं कि salary आ चुकी है। जिनके PRAN में कोई दिक्कत था उन्हीं सबका salary नहीं आई है अभी। तो आप एक बार ज़रूर चेक करवा लीजिएगा कि आपका सही है शिफ्टिंग, क्योंकि बहुत सारे, देखिए पहली बार था तो बहुत सारे दोस्तों के साथ दिक्कत हुई है, खास करके PRAN को लेकर के कि उनका PRAN कहीं और जनरेट हो गया है किसी भी तरीके से। तो वो शिक्षा विभाग में जब तक शिफ्ट नहीं होगा, ट्रांसफ़र नहीं होगा, तब तक आपकी salary नहीं आएगी, वो पेंडिंग ही रहेगी। बाकी हमारे काफ़ी सारे दोस्त लोग कमेंट किए हैं अभी मेरे पिछले वाले वीडियो पे कि आपकी पोस्टिंग कहाँ हुई है। तो मेरा मधुबनी ज़िला में बेनीपट्टी ब्लॉक में हुआ है। और अभी बाबू सो रहा है, मैं स्कूल से आई हूँ तो सोची क्यों ना एक वीडियो अपलोड कर देती हूँ, क्योंकि मेरे पास अभी टाइम ही नहीं रहता है कि मैं डेली वीडियो अपलोड करूँ। लेकिन आप लोग काफ़ी ज़्यादा क्वेश्चन किए थे, खास करके जो हमारे इस बार दोस्त लोग एग्ज़ाम दिए हैं वो लोग भी बहुत ज़्यादा कमेंट किए थे। सो, उनका सर्टिफिकेट नहीं आया है, प्रोविजनल भी नहीं है, और तो मार्कशीट से क्या काउंसलिंग में कोई दिक्कत होगी, तो आपके पास प्रोविजनल भी तो होना चाहिए, आप ले लीजिए कॉलेज से जा करके, क्योंकि बहुत सारे दोस्तों का भी बीएड वाला सर्टिफिकेट मिला नहीं है, तो उन सबको देखिए दिक्कत आ सकती है, आप ले लीजिएगा, ये ज़्यादा अच्छा रहेगा। जिनका सीटेट का एग्ज़ाम जनवरी दो हज़ार चौबीस में होने वाली है, वो लोग भी काफ़ी ज़्यादा कमेंट किए थे कि मैं प्रैक्टिस कहाँ से आप कर रही थी और प्लीज़ बताइए कि प्रैक्टिस हम कहाँ से भी करें। तो मैं तो किरण पब्लिकेशन से की थी, आप भी वहाँ से कीजिए, मुझे काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा किरण पब्लिकेशन का। और हमारे दोस्त लोग जो मेरा वीडियो पहले से देखते हैं वो लोग कमेंट किए थे कि आपकी ननद का एग्ज़ाम कैसा गया, तो उनका नाइन्थ टेंथ का और सिक्स टू एट का दोनों एग्ज़ाम अच्छा गया है। मैं उनका रिप्लाई भी दी थी कि सेवेंटी के आसपास उनकी मार्क्स अभी आ रही है। बाकी जैसे ही उनकी सिलेक्शन होती है मैं मिलवाऊंगी उनसे आपको, क्योंकि अभी काफ़ी दिन से मैं भी घर नहीं गई, मैं भी छुट्टी का इंतज़ार कर रही हूँ ताकि घर जाऊँ, सबसे मिलूँ, घर से दूर किसे अच्छा लगता है, तो उन सबसे मिलवाएंगे। तो आप लोग की ज्वाइनिंग भी बहुत जल्द होने वाली है, क्योंकि आप लोग देख रहे हैं कि प्रक्रिया कितनी फास्ट हो रही है। और आप लोग का कितना मार्क्स आ रहा है B P S C tre two point zero में, नाइन्थ टेंथ और सिक्स टू एट में। काफ़ी सारे हमारे दोस्त लोग एलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए भी थे, आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। देखिए दोस्तों, अगर आप मेहनत किया है तो आपका सिलेक्शन तो होगा ही, क्योंकि जो मेहनत करते हैं उनके उनका सिलेक्शन होने से कोई नहीं रोक सकता है, और बिना मेहनत तो कुछ भी नहीं हो सकता है। तो जो भी समय मिले उसमें हमें, अभी भी ऐसा नहीं है कि मैं अपनी तैयारी ज्वाइनिंग के बाद छोड़ दी हूँ, मुझे भले थोड़ा सा टाइम मिले मैं कुछ ना कुछ देखती रहती हूँ। और अभी आप लोग सोच रहे होंगे मैं किस चीज़ की तैयारी करती हूँ, तो वो आगे मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊँगी कि मैं अभी किस चीज़ की प्रिपरेशन कर रही हूँ। लेकिन मेरे पास अभी बहुत ही कम समय रहता है तो मैं उतना टाइम नहीं दे पाती हूँ। लेकिन हाँ, इस पूरी तरह से आप पढ़ाई छोड़ दीजिएगा तो फिर अचानक से किसी चीज़ की तैयारी में मन नहीं लगता है पढ़ने में, फिर तो मैं पूरी तरह से नहीं छोड़ी हूँ अभी, क्योंकि बाबू भी रहता है, घर संभालना, फिर स्कूल, एक वुमेन के लिए काफ़ी डिफ़िकल्ट है, चैलेंजिंग है, लेकिन नामुमकिन तो नहीं है, सब कुछ मुमकिन है अगर आप में हिम्मत हो करने की तो तो सारा चीज़ अपने आप हो जाता है। कभी-कभी हम जब सोचते हैं तो डर लगते रहता है कि कैसे होगा, लेकिन जब आप कीजिए तो कैसे हो जाता है यही नहीं पता चलता है। तो यही था दोस्तों, बस छोटी सी एक वीडियो, और कोई भी क्वेश्चन रहे आप लोग की तो वो कमेंट ज़रूर कीजिएगा, और जो भी क्वेश्चन हमको दिखता है कि इसका आंसर देना चाहिए हम नेक्स्ट वीडियो में तो आप लोग को बता ही देते हैं। तो अभी के लिए यही था। बाबू अभी सोया हुआ था तो मैं फ्री से वीडियो बना ली। जैसे ही वो उठता है फिर तो मेरे सिवा किसी के पास नहीं जाता है, क्योंकि छोटा बच्चा पूरे दिन माँ से दूर रहता है, उसके लिए भी स्ट्रगल है। लेकिन हम जो भी कर रहे हैं सिर्फ उसी के लिए कर रहे हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।